अब आगे हम बात करते हैं नए फाइनेंस को कैसे मैनेज करना है। पुराना फाइनेंस तो अपना क्लियर हो गया जिससे अपना रूटीन चले। नए फाइनेंस को मैनेज करने के लिए आपको करना पड़ेगा, वह आपको देखना पड़ेगा ये नया पैसा आएगा कहां से, क्योंकि फाइनेंस जो है वो लिक्विड है धंधे का। तो ये लिक्विड लाने के लिए आपको अब समझना पड़ेगा, या तो वो बैंक से आएगा या तो वो इन्वेस्टर से आएगा। सही है? अब ये बैंक से आएगा तो बैंक वाले भी कोई ना कोई चीज की कंडीशन रखेंगे। तो बैंक जो होती है वो कंडीशन क्या रखेगी कि अगर मुझे आपके धंधे में इन्वेस्ट करना है तो सबसे पहले मैं क्या मांगूंगा, हाईली टर्नओवर मांगूंगा। फिर क्या मांगूंगा, प्योर व्हाइट में धंधा होना चाहिए भाई आपका, तब मैं पैसा लगाऊंगा। फिर वो क्या डिमांड करेंगे, हाई लेवल का नेट प्रॉफिट आप लोगों को कमा कर देना पड़ेगा। फिर वो डिमांड क्या करेंगे कि आपके 3 साल का या पिछले 6 साल का कैसे ग्रोथ रहा है और वो क्या कंटिन्यू है, उसको मेंटेन रखा है आपने, तब हम पैसा लगाएंगे। तो ये सारी चीजें जो है वो बैंक की तरफ से होती है। फ्यूचर का प्लानिंग, बहुत सारे लोग लोन बना लेने के लिए एक प्लानिंग करते हैं और उसका एक फॉर्मेट तैयार करते हैं, सीए के साथ बैठते हैं और उसका प्रेजेंटेशन करते हैं बैंक में, जहां से आपको पैसा मिलता है। अब बात आती है इन्वेस्टमेंट की। तो इन्वेस्टमेंट अगर हमें करना है तो वो कहां से हो सकता है और वो करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा। तो सबसे पहले वो इन्वेस्टमेंट आता है आपके परिवार से और आपके रिलेटिव से। आपके नियर एंड डियर वाले सबसे पहला पैसा आपको देते हैं धंधे में, यस या नो? फिर पैसा कहां से आएगा? आप अपने फ्रेंड के पास से लेकर आ सकते हो या कॉलेज के अंदर जितने लोग आपसे कनेक्ट हैं उन लोगों से भी आप ले सकते हो। फिर ये पैसा कहां से आ सकता है? अगर आपने कहीं काम किया, अच्छा काम किया, बड़े लेवल पर काम किया और उन्हीं के साथ अच्छा रिलेशन बिल्ड किया, तो वही आपके धंधे में पैसा लगाने के लिए तैयार होते हैं, तो वहां से भी इन्वेस्टमेंट आता है। फिर कहां से आता है? आपके जो नियर एंड डियर होते हैं, दोस्त लोग, या आपका कोई बिजनेस कलीग ऐसा है कि जो किसी कंपनी का एक अच्छी पोजीशन पर पहुंचा है, तो वो भी पैसा लगाने के लिए तैयार होता है, तो वो भी आपको पैसा दे सकता है इन्वेस्टमेंट के लिए। फिर ये कहां से आता है? आपके लॉयल कस्टमर भी आपके धंधे में पैसा दे सकते हैं आपको बिजनेस करने के लिए। आपके पास वो फॉर्मेट्स होने चाहिए, वहां से भी पैसा आ सकता है। और फिर कहां से आ सकता है?
बहुत सारे आप जैसे ग्रुप ऑफ कंपनियां होती है जिस कंपनियों का काम ही होता है आपके धंधे में पैसा लगाना, और वो कंपनियां आपके कंपनी की ऑडिट करती है, आपकी बैलेंस शीट चेक करती है और उसके बेस पर डिसाइड करती है आपको कितना पैसा मिलेगा। आपके साथ नेगोशिएट होता है। और आप सभी लोग अभी सोनी टीवी के ऊपर एक जो देख ही रहे होगे शार्क टैंक, तो उसके अंदर काम ही ये होता है, भाई हम इन्वेस्ट करने के लिए तैयार है, आप अपना बिजनेस प्लान प्रेजेंट करो, अगर प्रॉफिट दिखेगा तो हम इन्वेस्टमेंट करेंगे। तो वहां से भी होता है। तो ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं जो इस तरीके से आपको पैसा देते हैं। क्लियर? अब हमें समझना यह पड़ेगा कि हमें पैसा दे रहे हैं तो हमें अपनी कंपनी को क्या बनाना पड़ेगा। तो सबसे पहली कंडीशन ये है, आपको अपनी कंपनी को बनाना पड़ेगा प्राइवेट लिमिटेड या लिमिटेड, पब्लिक लिमिटेड, जहां पर लोग आपके कंपनी में पैसा इन्वेस्ट करेंगे। दूसरा आपको क्या करना पड़ेगा, सेकंड चीज क्या है यहां पर, कि आपका पूरे बिजनेस का वैल्यूएशन होना चाहिए कि आज अगर आप अपना धंधा बेचने के लिए निकले हो तो उसकी वैल्यू क्या आएगी। जामनगर की एक कंपनी है जिसके साथ मेरा टाइप चल रहा है, उनको अपनी कंपनी जो है वो सेल करनी है, बेचनी है। उनका मैन्युफैक्चरिंग भी है, रिटेल भी है और होलसेल भी है। उन्होंने अपनी कंपनी का वैल्यूएशन निकाला है 10 CR। अब सीए के साथ ऑडिट करके हमें कैलकुलेशन निकालना रहेगा कि एक्चुअल उसका वैल्यूएशन कितना है और कितना कोई बंदा इन्वेस्ट कर सकता है। वो पूरी कंपनी टेक ओवर कर देना चाहता है। तो आज अगर आप अपनी कंपनी को सेल करने के लिए निकलोगे मार्केट में तो उसकी वैल्यू क्या है? क्या वो कभी आपने अपने सीए को जाकर पूछा? तो बहुत सारी कंपनियों के अंदर लोग सीए रखते हैं खाली पेपर वर्क करने के लिए, लेकिन कभी उसके साथ क्वेश्चन आंसर या काउंसलिंग नहीं करते या डिस्कशन नहीं करते। तो ये होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए आपकी वैल्यू क्या है। फिर क्या है, डेवलप बिजनेस प्रपोजल। आपको अपने बिजनेस प्रपोजल तैयार करने पड़ेंगे अगर आपको अच्छे इन्वेस्टमेंट चाहिए, क्योंकि आज तो गवर्नमेंट भी इन्वेस्ट करने के लिए तैयार है, उनके भी बहुत सारी फैसिलिटीज या बहुत सारी प्रोडक्ट्स ऐसी है कि जो आपके धंधे में पैसा लगा सकती है, आपके पास अगर प्लान हो तो। फिर क्या होता है, ऑफर then share. आप शेयर भी दे सकते हो अपने बिजनेस के। अब एक सवाल है आप लोगों को कि एक कंपनी है जिसका 10 करोड़ का टर्नओवर है और उसका मैं 100% ऑनर हूं, तो ये वाला रास्ता मेरे लिए सही है या 10,000 करोड़ की एक कंपनी है जिसका 10% का मैं ऑनर हूं, ये मेरे लिए सही है। फिर आता है do it professionally and legally. अभी भी बहुत सारे लोगों की खोपड़ी में पहला वाला ही घुसा है। एक छोटी कंपनी का 100% ऑनर होने से बेहतर है एक बड़ी जायंट कंपनी बनाओ और उसका एक छोटा सा पार्ट अपने पास रखो, और उस लेवल पर जब आप काम करोगे लायबिलिटी आपकी कम होगी, आप मल्टीपल बिजनेस में जा सकते हो। हमारा माइंडसेट कैसा है, पूरी पूरी ऑनरशिप अपने को ही चाहिए, तो समझना पूरी पूरी लायबिलिटी भी आपकी ही आ जाती है ऑनरशिप के साथ। तो एक बड़ी कंपनी का छोटा हिस्सा बनना बेहतर है एक छोटी कंपनी का पूरा हिस्सा बनने से। मेरा जो आपको सजेशन है, चॉइस आपके हाथ में है, आपको क्या करना है कि कोई भी चीज जब आप कर रहे हो ना, उसको प्रोफेशनलिज्म के साथ करो, उसको लीगलाइज करो, और आने वाले टाइम में कल उठकर अगर आपको प्रॉब्लम ना है उस हिसाब से करो। नहीं तो बहुत सारी कंपनियों में छापे पड़ते हैं जीएसटी वाले के, और आते हैं आकर उतना लेकर चले जाते हैं जितना तो आपने बचाया ही नहीं होता है, और आप सबको पता है होता है। तो कभी भी कोई भी छोटी गलती, जब तक आपकी कंपनी 10 करोड़ 20 करोड़ 30 करोड़ 50 करोड़ की नहीं है तब तक ये छोटी छोटी चीजें आपकी कोई देखेगा नहीं। लेकिन जब एक बड़ी कंपनी हो जाएगी ना, तो छोटी गलती भी आपके लिए बहुत बड़ी परेशानी लाएगा। तो पहले से ही आप अपने आप को स्ट्रांग करके रखो कि कल उठ के जब बड़े हो गए ना, तो छोटी कोई चीजें ऐसी गलतियां हुई ना होनी चाहिए पीछे वाली जो आपको बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट करवाए। ये आपको ध्यान रखना रहेगा। तो अब यहां पर एक्टिविटीज नंबर जो है, हम बात करते हैं कि मिनिमाइज करना पड़ेगा कॉस्टिंग को, अपने ऑपरेशनल कॉस्ट को अगर मैक्सिमाइज करना है, मिनिमाइज अगर करना है, उसके लिए आपको इतनी चीजों को समझना पड़ेगा। मैन वर्सेस मशीन, उसके बाद है self versus outsource, physical versus digital, temporary versus permanent और short term versus long term. इसका मतलब क्या है कि कभी भी आपको अपना कॉस्टिंग जो है वो अगर आपको कम करना है तो आपको समझना पड़ेगा सबसे पहला मैन्युअली कितना काम हो रहा है, वही काम मैं मशीन से कितना कर सकता हूं। सेकंड, आपको देखना पड़ेगा कि जो खुद कर रहे हैं क्या वो आउटसोर्स हो सकता है। आज दुनिया की सबसे बड़ी बड़ी कंपनियां जो भी है वो सारी प्रोडक्ट खुद बनाती नहीं है। फॉर एग्जाम्पल एप्पल, कितने लोगों को पता है कि एप्पल कंपनी एप्पल फोन बनाती ही नहीं है?
बढ़िया। जितनी भी बड़ी बड़ी कंपनियां हैं जिनकी प्रोडक्ट अव्वल लेवल की है, वो खुद वो प्रोडक्ट को बिल्ड ही नहीं करती है। वो क्या करती है, एक ही प्रोडक्ट के 10 पार्ट बना देती है, उसको डिवाइड कर देती है। उस 10 पार्ट में से देखती है कि ये पार्ट बनाने की मास्टरी किसकी है, उसको ढूंढो, उसको पकड़ो, उसको वो काम दे दो। तो सब 10 लोग ऐसे होते हैं जिनके वो पार्ट बनाने में मास्टरी होती है, तो उनकी एक्चुअल प्रोडक्ट मास्टरपीस बन जाता है। फिर उसी का मार्केटिंग और ब्रांडिंग वो खुद करेंगे और उसको मार्केट में बेचेंगे और उसी से वो अपने बिजनेस को ग्रो कर लेंगे। तो कई बार हमारी जो ये सोच होती है ना कि सब मैं खुद करूं, उसमें से बाहर आ जाओ। आपके पास ऐसे लोग मार्केट में अवेलेबल है जो आपसे भी बेहतर चीजों को बना सकते हैं, तो बनाने में टाइम क्यों निकाले, खाली बेचने में टाइम निकालो। क्योंकि यहां पर बहुत सारी कंपनियों में मैंने खुद विजिट किया है, उनकी मास्टरी बनाने की है, बेचने की नहीं है।